हेलो इंजीनियर्स, कैसे उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। आज आइए आप सभी मैकेनिकल वॉरियर्स को, इनफैक्ट मैकेनिकल ही नहीं सिविल, इलेक्ट्रिकल सभी एस्पिरेंट्स या हर एक कॉमन स्टूडेंट्स को ये वाला वीडियो जरूर देखना चाहिए। तो देखिए, अगर आप गाड़ी में चोक लेते हैं तो उसमें होता क्या है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के डिफरेंट एग्जामिनेशंस में एसएससी हो चाहे आरआरबी हो चाहे गेट हो चाहे ईएससी हो, यहाँ से आपके क्वेश्चन भी बनते हैं। जैसे आप पूछा जाए कि चोक वाल्व क्या करता है और चोक हमें क्यों लेना होता है, तो बेसिकली जब हम गाड़ी को ना काफ़ी दिन बाद स्टार्ट करते हैं और इंजन हमारा आपका नीचे का काफ़ी ठंडा हो जाता है बेटा, क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है ना, तो आसानी से स्टार्ट नहीं होता है। तो शर्मा जी वर्मा जी सब लोग कहते हैं यार चोक ले लो, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। तो एक्चुअल में जब चोक लेते हैं तो लोगों के मन में एक बहुत मिसकंसेप्शन बना हुआ है और एक उल्टा कंसेप्ट बना हुआ है कि जब चोक लेते हैं तो चोक वाल्व एक्चुअल में करता क्या है, ये एक समझने की बात है, बहुत जरूरी है। तो दोस्तों जैसे कि ये आप देखोगे यहीं पे आपका एयर फिल्टर होता है, समझना इस बात को। एयर फिल्टर का काम होता है एटमॉस्फेयर से एयर लेकर के सक करता है। फिर इस पैसेज के थ्रू आप देखिएगा, इसी पैसेज के थ्रू एयर हमारा कार्बोरेटर के अंदर इंटर करता है, कार्बोरेटर के अंदर इंटर करता है। आपको पता है कार्बोरेटर का काम, ये देखिएगा कार्बोरेटर है आपका, कार्बोरेटर का काम है एयर एंड फ्यूल को मिक्स करना, राइट। तो जब नॉर्मल सिचुएशन में क्या होता है कि जब हम चोक लेते हैं ना, तो जैसे इसको हमें ऊपर करना होता है, इसी चीज़ को हमें ऊपर करना होता है, यहाँ लाना होता है। जैसे ही ये लाते हैं ना तो यहाँ पे एक वाल्व होता है, वो हमारा एयर की सप्लाई को रोक देता है। तो ओवरऑल जब चोक देते हैं ना तो एयर की सप्लाई को रेगुलेट किया जाता है। मतलब जैसे अब इसको ऊपर करेंगे, नॉर्मल बाइकों में हमें ऐसे करना होता है, ऐसे पोजीशन पे हो गया, इसका मतलब आपने चोक ले लिया, इसी को उठा करके यहाँ कर देते हैं दोस्तों, और तो एयर की सप्लाई रुक जाएगी। तो इंजन में कार्बोरेटर से होते हुए ऊपर से हमारा ना नीचे हमारा सिर्फ फ्यूल आएगा। तो क्या होता है कि उस समय हमारा इंजन को एक्सेस फ्यूल की जरूरत होती है स्टार्टिंग सिचुएशंस में, राइट। तो ओवरऑल समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जब आप व्हीकल्स में चोक देते हैं, बाइक में चोक देते हैं, तो एयर की सप्लाई रुक जाती है। नॉर्मल अवस्था में क्या होता है, जैसे अभी ये वाला सिनेरियो है, ये नॉर्मल सिचुएशन है, तो यहाँ पे क्या होगा, इस वाल्व से होते हुए आपका एयर भी जाएगा, ऊपर से फ्यूल भी आएगा, और यहाँ पे एयर एंड फ्यूल मिक्स होगा, बोले तो कार्बोरेटर में मिक्स होगा। तो ओवरऑल अगर एग्जाम में पूछा जाए कि चोक वाल्व करता क्या है, किसकी सप्लाई को रेगुलेट करता है, तो आप बोलिएगा एयर की सप्लाई को रेगुलेट करता है। किसकी सप्लाई को? एयर की सप्लाई को रेगुलेट करता है। अब मैं आपको बताता हूं कि बेसिकली ये चोक वाल्व अंदर आपको जब देखोगे तो ऐसा कुछ दिखेगा। ये देखो अंदर का वाल्व आपको दिखाई दे रहा है। जब आप इसको ऐसे करते हैं ना तो ये बीच में लाते हैं ना, ऐसे हॉरिजॉन्टल लाते हैं, तो ये पूरी तरह से वाल्व आपका ऐसे बंद हो जाता है। तो ऑटोमेटिक हमारा एयर की सप्लाई क्या हो जाएगा इंजीनियर्स, यहाँ से रुक जाएगा। तो ये एक अमेजिंग कंसेप्ट था और मुझे उम्मीद है कि आप सभी वॉरियर्स स्पेशली, स्पेशली अगर मैं बात करूं मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स इस कंसेप्ट से ज़रूर बेनिफिट उठाए होंगे। और दोस्तों इस पे और भी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं, जैसे कार्बोरेटर में आपको देखा जाए तो एक चोक वाल्व होता है, control the air supply regulate करता है। एक हमारा थ्रोटल वाल्व होता है, जस्ट हमारा नीचे होगा यहीं पे, यहाँ से जब आप देखोगे तो यहाँ पे थ्रोटल वाल्व होगा। आपसे पूछे थ्रोटल वाल्व किसकी सप्लाई को रेगुलेट करता है, तो एयर एंड फ्यूल की सप्लाई को दोनों करोगे। आपसे पूछे फ्यूल मीटर क्या होता है, तो फ्यूल मीटर एग्जैक्ट कार्बोरेटर के अंदर कितना अमाउंट फ्यूल पर साइकिल जरूरत होता है वो एक्सट्रैक्ट कर लेता है। आपसे पूछा जाता है कार्बोरेटर में फ्लोट वाल्व क्या करता है, तो फ्लोट वाल्व जो हमारा ऑक्सिलरी फ्यूल टैंक है ना, उसमें फ्यूल का लेवल हमेशा मेंटेन रहे, इस तरह का होता है आपका। जैसे लेवल अगर डाउन होगा ना ऑक्सिलरी टैंक में, तुरंत हमारा फ्लोट वाल्व नीचे आ जाएगा, ऊपर से फ्यूल तुरंत नीचे आएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों एग्जाम में ये भी क्वेश्चंस पूछा जाता है, अगर आप बात करते हैं कि परफेक्ट मिक्सचर अगर आप बनाना है एयर एंड फ्यूल का, तो कितना रेशियो होना चाहिए एयर एंड फ्यूल का, तो 14.5:1 के रेशियो में अगर आपने एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर मिक्स किया तो 100% यहाँ पे कंबस्शन आपको देखने को मिलेगा, राइट। और आपसे पूछा जाता है कि डीजल का कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, तो आपका आंसर होना चाहिए 16 से लेके आपका 24 के बीच में होता है। पेट्रोल का कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, मतलब कि, अ, एसआई इंजन का, तो आपको इसका जवाब देना पड़ेगा 6 से लेकर के 10 के आसपास होता है। डुअल, अ, इंजन में कितना कंप्रेशन रेशियो रखा जाता है, तो 12 से लेकर 16 के आसपास। तो फिलहाल ये पेट्रोल की बाइक है, तो पेट्रोल ऑब्वियस बात है यहाँ पे। ऐसे यहाँ पे बहुत सारे पार्ट हैं, आप लोगों ने देखा होगा। ये देखिएगा आप लोग अक्सर करके फ्यूल हमारा नॉर्मल सिचुएशन में इस तरीके से आपका रहता है, तो ये हमारा फ्यूल ऊपर से आप बंद कर देते हैं। तो जब आप इसको बंद कर देते हैं, कभी-कभी जब बहुत सारे लोग गांव में या हम सब लोग कभी-कभी, हालांकि आजकल हम लोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमें करना चाहिए कि जब हमारी बाइक बंद हो गई ना, तो इस वाल्व को ऊपर कर दो, ताकि हमारा फ्यूल की सप्लाई क्या हो जाए, ऊपर से नीचे ना आए। कभी-कभी क्या होता है कि लीकेज वगैरह हो जाता है और किसी वजह से किसी ने ध्यान नहीं दिया, गर्मियों का टाइम है या माचिस मार दिया, तो आग लगने के भी चांसेस हैं। हालांकि इन सब बातों का हम ध्यान नहीं देते हैं, बट इन सब बातों का हमें ध्यान देना चाहिए। तो आज की ये कहानी कैसी लगी आप लोगों को चोक वाल्व वाली, और आपको ये कंसेप्ट कैसा लगा, वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के अमेजिंग फैक्ट के लिए मेरे साथ इंजीनियर्स अड्डा पे बने रहिएगा दोस्तों। Thank you.